बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं हमारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक होगी, हम भी बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। आज की अपनी इस वीडियो का आगाज़ करते हैं एक दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें, अल्लाह ताला आप सबके खानों में बरकत दें और जो लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत कामला नसीब करें, आमीन। तो चलिए चलते हैं किचन में और देखते हैं कि आज हम अपने किचन में क्या बना रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करें और फिर कमेंट और लाइक किया करें। जी, आज हम बना रहे हैं पुलाव, matar pulao. तो देखते हैं कि matar pulao बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। जी, यहाँ पर हमारे पास है एक कप चावल जिनको हमने भिगो के रख दिया। इसके बाद हमारे पास है एक कप मटर और यहाँ पर हमारे पास है धनिया पाउडर, सॉरी ज़ीरा पाउडर, काली मिर्च और नमक। ये सब वन वन टेबल स्पून है और इसके साथ हमारे पास यहाँ पर है पानी। जी, ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हो गए। अब यहाँ पर हम प्री हीटेड पैन लेंगे और इसके अंदर हम लेंगे वन टेबल स्पून ऑयल और इसके अंदर हम शामिल कर देंगे ज़ीरा वन टेबल स्पून और इस ज़ीरे को हम थोड़ा सा ज़रा दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। जी, तो जैसे ही ज़ीरा फ्राई हो जाएगा साथ ही हम इसके अंदर शामिल कर देंगे मटर और इन मटरों को हम थोड़ी देर के लिए ज़रा भूनेंगे और दो दो मिनट बाद अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे नमक। जी, नमक शामिल करने के बाद थोड़ा सा इसको पकाएंगे ताकि नमक जो है वो मटरों में बिल्कुल अच्छी तरह से अब्ज़ॉर्ब हो जाए। जी, अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे ब्लैक पेपर और साथ में क्यूमिन पाउडर, मतलब काली मिर्च और ज़ीरा पाउडर। और अब इन मटरों को हम इस काली मिर्च और ज़ीरे पाउडर में अच्छी तरह से भून लेंगे। इस तरह इनका मटरों का जो टेस्ट है वो डेवलप हो जाएगा और मटरों का जो कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाएगा, हाफ़ कुक हो जाएंगे। तो इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे। जी, तो यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना फीडबैक भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए और जिन्होंने हमें सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, यहाँ पर हमने शामिल किया दो कप पानी।
और दो कप पानी शामिल करने के बाद अब हम इसके अंदर साथ ही शामिल कर देंगे चावल। अगर आप ढकना ढक कर रखना चाहें तो इसको आप पाँच मिनट तक ढक कर रख सकते हैं। जी, तो चावल शामिल करने के बाद अब हम इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे ताकि जो चावलों का जो ये जो पानी है ये खुश्क हो जाए। हाँ जी, आफ्टर 15 मिनट्स हमारा जो चावलों का जो पानी है वो बिल्कुल खुश्क हो गया है और अब हम इनको रख देंगे तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए दम पर। हाँ जी, आफ्टर फाइव टू टेन मिनट्स दम पर रखने के बाद हमारे जो चावल हैं वो बिल्कुल पक चुके हैं, आप देख सकते हैं, और हमारा matar pulao तैयार हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको लाजमी शेयर कीजिएगा और हमें अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। और अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मिलेंगे कल एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।